Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे phytogeography के बारे में, ठीक है। ये bsc6thsemester से रिलेटेड वीडियो है, बट आगे एग्जामिनेशंस में जैसे टीजीटी, पीजीटी, नेट कहीं के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। कोई भी हायर एग्जामिनेशंस आप देने जा रहे हो तो for the subjective and objective both, ठीक है। आ, तो ये वन शॉट वीडियो होगी जहाँ पर हम पूरा phytogeography हम पढ़ेंगे कि होता क्या है एंड टेबल ऑफ कंटेंट की हम इस वीडियो में क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए, आ, हम कवर करेंगे introductory concept of biogeographic region of world, ठीक है। फिर सेम चीज़ हम इंडिया के बारे में देखेंगे एंड then हम agro ecological and floristic zones देखेंगे हमारे इंडिया का, ठीक है। Then उसके बाद नेचुरल वेजिटेशन देखेंगे इंडिया का, then static and dynamic plant geography के बारे में पढ़ेंगे, देन बेसिक प्रिंसिपल्स जो गवर्न करते हैं जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लांट्स, हम उनकी बात करेंगे एंड then हमारे उत्तर प्रदेश के वेजिटेशनल टाइप को हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप चैनल पर न्यू होंगे तो चैनल sciencewaali को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा और कोई भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हमें टेलीग्राम पे फॉलो करना है तो लिंक आपको हर जगह मिल जाएगी। आप मेरे अबाउट सेक्शन में जाओगे तो भी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करोगे तो भी, एंड अगर नहीं मिलती है तो फिर हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, आप वहाँ पर हमसे कॉन-, अ, मतलब कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है, टेलीग्राम पर। चलिए phytogeography समझते हैं और कुछ इससे एडिशनल टर्म्स समझेंगे जो डिफ्रेंशिएटेड, अ, वे में आपको हम दिखाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर हम बात करें phytogeography की तो phytogeography जो नाम है उसी से आपको बहुत समझ में आ रहा है। The first term is your phyto and the second term is your geography, ठीक है। तो फाइटो मतलब क्या होता है, हमने हमेशा से बताया है प्लांट, पौधे, ठीक है। और जियोग्राफी मतलब क्या होती है, जो भूगोल, अ, भूगोल होता है, ठीक है, भौगोलिक क्षेत्र जो होते हैं, अ, उन सब चीज़ों की हम बात करते हैं। तो phytogeography एक ऐसी ब्रांच है हमारे बायोजियोग्राफी की जो डील करती है distribution of plant species and उनके वेजिटेशन टाइप को across geographical space and through geological time, ठीक है। तो आपको पता होगा कि ज्योग्राफी क्या होती है। Actually it is about the भूमि, ठीक है, भूमि से रिलेटेड जो भी कुछ है वो सब कुछ आप ज्योग्राफी में पढ़ते हो, ठीक है, रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ। तो हमारा जो फाइटो है, जो हमारा, आ, प्लांट है, वो कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है, कौन कौन सी स्पीसीज कहाँ पाई जाती है, आ, उन सब चीज़ों के बारे में हमें आ, समझना चाहिए, क्योंकि अगर हम ये चीज़ें समझेंगे कि कहाँ पर कौन सी स्पीसीज़ पाई जा रही है, तो अगर कोई स्पीसीज़ एक्सटिंक्ट हो रही है, एंडेमिक हो रही है, तो हम उसे कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है। प्लस जो जैव विविधता है, जो बायोडाइवर्सिटी है, वो एक्चुअली में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। इससे पहले हमने पढ़ा था ना बायोज्योग्राफी एंड इट्स कंजर्वेशन, तो बहुत ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है जैव विविधता का होना, ठीक है। तो phytogeography एक बायोज्योग्राफी की ब्रांच है, ठीक है, जिसमें आप पूरी तरीके से प्लांट स्पीसीज, मतलब कि जो पौधों की प्रजातियां होती हैं, जो उनके प्रकार होते हैं, उनके वितरण से संबंधित चीज़ों को आप यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें आपको काफ़ी सारे फैक्टर्स भी दिखाई देते हैं, जैसे कि आप क्लाइमेट के बारे में पढ़ते हो, क्योंकि ऑब्वियसली हम ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं तो हम climate, soil, zoology and even हम ह्यूमन एक्टिविटीज़ की भी बात करेंगे, जिनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, कंट्रीब्यूशन है इस प्लांट जो अर्थ है उस पर प्लांट के डिस्ट्रीब्यूशन में। तो ये सारी चीज़ें हम phytogeography में पढ़ते हैं। In a simple word, phytogeography एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम प्लांट स्पीसीज़ के डिस्ट्रीब्यूशन और उनके वेजिटेशनल टाइप की स्टडी करते हैं डिफरेंट ज्योग्राफिक एरियाज़ में, अलग-अलग टाइम पे। होता है ना, आप बदलते हुए वक्त में क्या स्पीसीज़ में चेंज आया है, किस जगह पर कौन सी स्पीसीज़ आ गई है, किस जगह पर कौन सी स्पीसीज़ विलुप्त हो गई है, किसका नंबर हाई है, किसका कम नंबर है, ये सारे जो समय के साथ बदलाव आते हैं, आप ये सब कुछ हमारे phytogeography में पढ़ते हो। ओके, तो देखिए phytogeography बायोज्योग्राफी की वह शाखा है जो भौगोलिक स्थान और भूवैज्ञानिक सम, आ, समय के माध्यम से पौधों की प्रजातियों और वनस्पति प्रकारों के वितरण से संबंधित है। यह जलवायु, भूविज्ञान, मिट्टी और मानवीय गतिविधियों जैसे कारकों की जांच करता है जो पृथ्वी पर पौधों के वितरण को प्रभावित करते हैं। तो this is actually about the botany, ठीक है। This is actually related to our botany, like related to our plant. Same term use होता है हमारे एनिमल्स के लिए, जिसको हम बोलते हैं इथोलॉजी, जो कि आप पढ़ोगे कल, ठीक है। कल या परसों में हम इथोलॉजी पढ़ाएंगे जूलॉजी वाले बच्चों को। तो सेम ही चीज़ है, जब आप इथोलॉजी पढ़ते हो तो आप उसमें बात करते हो एनिमल्स के बिहेवियर की, उन पे आप ऑब्जर्वेशन लेते हो, उनके एनालिसिस करते हो उनके बिहेवियर की हमारे नेचुरल इन्वायरमेंट में। तो देखो, जो फाइटोबायोलॉजी है, जो phytogeography है, वो एक्चुअली आपके प्लांट से रिलेटेड है, बट जो इथोलॉजी है वो हमारे एनिमल बिहेवियर से रिलेटेड है। काफ़ी बार ये दोनों टर्म्स में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, हालांकि बहुत सिंपल टर्म है, फाइटो में प्लांट आ रहा है, बट इथोलॉजी भी बच्चे समझ लेते हैं कि हो सकता है कि ये botany से रिलेटेड हो, but no, this is not related to your botany, this is related to your इथोलॉजी, ठीक है, सॉरी जूलॉजी। ओके, तो हम क्या करते हैं इथोलॉजी में, हम प्राणी विज्ञान, इथोलॉजी को हम प्राणी विज्ञान भी कहते हैं, ठीक है, कहा जा सकता है इसको। यह प्राणियों के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन करता है, जिसमें प्राणियों के प्रकृति, प्राकृतिक पर्यावरण में जो व्यवहार है उनका अध्ययन करते हैं और विश्लेषण इसमें किया जाता है। या उनके सामाजिक अज्ञात, संचार और प्रतिक्रियाओं, मतलब कि it seeks to understand how and why animals behave the way they do, including their social interaction, communication and response to the stimuli. Ethology में हम ये समझते हैं कि हमारे नेचुरल इन्वायरमेंट में एक जो एनिमल है वो कैसे रिस्पॉन्स कर रहा है और क्यों रिस्पॉन्स कर रहा है, ठीक है। उसका हर एक स्टिमुलाई, मतलब जो बाहर से आप उसे कुछ भी एक्सटर्नल कुछ भी दे रहे हो, कोई भी रिस-, अ, अ, होता है ना स्टिमुलाई दे रहे हो, मैं कैसे समझाऊँ स्टिमुलाई को, जैसे कि आप एक्सटर्नल कोई फोर्स या एक्सटर्नली कुछ आप देते हो ना, तो जो रिस्पॉन्स आता है, जैसे मच्छर ने काटा तो मच्छर is the stimul-, stimuli and जो रिस्पॉन्स आएगा आपका वो रिस्पॉन्स कहलाता है, ठीक है। तो, अ, जो हमारे एनिमल्स हैं वो कैसे रिस्पॉन्स करते हैं हमारे नेचुरल इन्वायरमेंट में, अ, प्लस अपना उनका जो सोशल इंटरेक्शन होता है वो कैसे होता है, अ, उनकी कम्युनिकेशन कैसी होती है, ये सब कुछ हम इथोलॉजी में पढ़ते हैं। इथोलॉजिस्ट जो होते हैं वो ऑफन कंडक्ट करते हैं रिसर्च में, ठीक है। हम इथोलॉजी का या phytogeography दोनों का ही हम अगर बात करें, इंपॉर्टेंस की बात करें, तो they are very much important in our research field, जिसमें हम एनिमल्स के नेचुरल हैबिट में, आ, उन्हें ऑब्जर्व करते हैं और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करके उनके बिहेवियर की हाइपोथेसिस हम देते हैं। तो this is in case of your ethology and phytogeography is your botany से रिलेटेड है, ठीक है, आ, पौधों से रिलेटेड है। If you talk about the differences, तो अगर हम बात करें डिफरेंस की, तो फाइटो और जो हमारा इथोलॉजी है ये दोनों ही सब्जेक्ट मैटर पे डिपेंड करता है, ठीक है। सॉरी, इनका जो सब्जेक्ट मैटर है वो डिपेंड करता है कि आप कैसे उसे पढ़ रहे हो। जैसे इथोलॉजी को आप प्राणी विज्ञान कह सकते हो, phytogeography को आप वनस्पति भूगोल कह सकते हो, ठीक है। इथोलॉजी फोकस करता है scientific study of animal behaviour, जिसमें आप वेरियस एस्पेक्ट देखते हो एनिमल्स के, जैसे सोशल इंटरेक्शन, कम्युनिकेशन, रिस्पॉन्सेज जो उनके स्टिमुलाई, अ, के द्वारा आ रहा है। और, अ, इथोलॉजिस्ट एनिमल को उनके नेचुरल हैबिटेट में ऑब्जर्व करते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं कि उनका बिहेवियर पैटर्न क्या है और उन, उनमें जो इवोल्यूशन हो रहा है तो उस इवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस को भी वो काफ़ी ज़्यादा, अ, आराम से ऑब्जर्व करते हैं। phytogeography में क्या है, phytogeography on the other hand ये डील करता है study of distribution of plant species across different geographical region, ठीक है। बताया ही डिफरेंट जो भौगोलिक क्षेत्र है वहाँ पर कैसे जो हमारे पौधों की प्रजातियाँ हैं वो वितरण है, कैसे वो फैली हुई हैं, इसकी बात हम phytogeography में कहते हैं, ठीक है। It explore factors influencing plant distribution, जैसे कि climate, soil type, historical events. उसके अलावा phytogeographic analysis, pattern of plant diversity and endemic species ये हेल्प करती है एक्चुअली हमें इकोलॉजिकल प्रोसेसेस को समझने में एंड हिस्टोरिकल बायोजियोग्राफी को समझने में। ठीक है, इन हिंदी, मेरे हिंदी वाले बच्चों के लिए देखिए, प्राणी विज्ञान जानवरों के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन करता है, सामाजिक आघात, संचार और प्रकृतियों की विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करता है। प्राणियों को उनके प्राकृतिक आवासों में देखकर उनके व्यवहार पैटर्न और प्रयोजनिक महत्व को समझने का प्रयास किया जाता है हमारे इथोलॉजी में। वहीं अगर हम वनस्पति भूगोल की बात करें तो विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों में वनस्पति प्रजातियों के वितरण का अध्ययन किया जाता है। यह वनस्पति वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों जैसे कि जलवायु, मृदा प्रकार और ऐतिहासिक घटनाओं का अध्ययन करता है। वनस्पति जो भूगोल है, प्राकृतिक जो हमारी प्रक्रियाएँ हैं, जो ऐतिहासिक भूगोल है, उनको समझने के लिए वनस्पति विविध विविधता और स्थानीय प्रजातियों के पैटर्न का विश्लेषण करता है। ठीक है, तो I think कि now you are very much like aware with this term. So कभी कोई पूछे तो तुरंत जवाब देना और सही जवाब देना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा सेकंड टॉपिक था बायोजियोग्राफिक रीजंस ऑफ वर्ल्ड, तो हम इसके बारे में बात करेंगे। देखिए, अगर हम बायोजियोग्राफिक रीजंस की बात करें तो क्योंकि हमने डायरेक्ट रीजंस की बात की है यहाँ पर, आ, तो हम यहाँ पर पहले आपको एक्सप्लेन करेंगे कि होता क्या है बायोजियोग्राफिक रीजन। केवल आराम से सुनिए बैठ के। फर्स्ट थिंग, देखिए यहाँ पर रीज़न लिखा हुआ है, this is not that reason जो कारण वाला होता है। ठीक है, this is the reason जिसका मतलब क्षेत्र होता है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन सेम है। ठीक है, ये ये भी रीज़न कहलाता है, ये भी रीज़न कहलाता है। ठीक है, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और कॉपी में कभी भी रीज़न की स्पेलिंग जब आप phytogeography में लिख रहे हो तो यही लिखो, डिफरेंस समझो, प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन आपके जो टर्म है वो डिफरेंट है। ठीक है, उनकी मीनिंग डिफरेंट है। फर्स्ट ये क्लियर हो गया। Second, if you talk about the biogeographic region, अगर हम बात करें हमारे बायोजियोग्राफिक रीजन मतलब कि जैव भूगोलिक क्षेत्र के बारे में विश्व में, तो देखिए सबसे पहले बायोजियोग्राफिक रीजन हमारे वर्ल्ड में कुछ एरियाज हैं, ऐसे एरियाज हैं जिनका similar ecosystem, species, evolutionary history होता है। ठीक है, और ये factors like geography, climate and evolutionary processes की वजह से ये बन जाते हैं। समझ में आया? देखो, जैव भूगोलिक क्षेत्र जो है, भौगोलिक क्षेत्र जो है, वो विश्व के विभिन्न क्षेत्रों को उनके समान पारिस्थितिकीय इकोसिस्टम, प्रजातियां, स्पीसीज एंड जैविक इतिहास, ठीक है, इवोल्यूशनरी हिस्ट्रीज की बात कर लें, उनके कारण से हमने इन्हें वर्गीकृत किया हुआ है, जिसे हम बायोजियोग्राफिक रीजन कहते हैं।
इन क्षेत्रों में आपको भूगोल दिखेगा, ठीक है, जलवायु दिखेगी, जैविक प्रकृतियों जैसे कारकों से निर्धारित किया जाता है। कैसे बनाते हैं हम बायोजियोग्राफिक रीजन? हमें वहाँ का भूगोल देखना है, ज्योग्राफी देखनी है, हमें क्लाइमेट देखना है, हमें इवोल्यूशनरी प्रोसेस देखना है, तब जाके हम किसी रीजन को बायोजियोग्राफिक रीजन कंसिडर करते हैं। अब देखो, अगर हम वर्ल्ड में बात करें, there are several system use to classify these region. बहुत सारे आपके पास ना सिस्टम होते हैं जिसके वजह से आप डिफरेंट वर्ल्ड में ना ऐसे रीजन्स बना सकते हो कि ये ये रीज़न है, ये ये रीज़न है। लेकिन हमारे जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से सिस्टम है, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से सिस्टम जो है उन्होंने वर्ल्ड में 14 मेजर बायोजियोग्राफिकल रिलैम्स दिए हैं। रियल्म्स बोलते हैं, रिलैम्स बोलते हैं, it's all up to you. तो रिलैम्स दिए हैं। ये जो रियल्म्स हैं या रिलैम्स जो भी आप बोलो, ये इंक्लूड करते हैं कुछ नेम्स। 14 है, ठीक है, 14 प्रमुख जै-, जैव भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है दुनिया में, दुनिया को। लेकिन इन क्षेत्रों में आ, आपको ना कुछ पढ़ने हैं, कुछ इग्नोर भी कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि 14 के 14 आप पढ़ो, ठीक है। इन क्षेत्रों में विशेष पौधों और जंतुओं, जो हमारे जंतुएं होते हैं, जो स्पीसीज होती हैं, उनका समृद्ध विविधता होता है जो अनूठे ऐतिहासिक और पर्यावरणीय कारकों द्वारा आकारित होता है, ठीक है, समझ में आया। ये जो आपको हमने 14 बताया उसमें से यहाँ पर आपको 8 दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। क्या क्या है पढ़ लीजिए एक बार, कौन कौन से नेम है। The first one is your Nearctic, फिर Palearctic, Afrotropical, Neotropical, Oceanian, Antarctic, फिर ऑस्ट्रेलियन एंड इंडो मलयानन। तो इसमें से आप अगर 2 या 3 भी याद रखते हो ना, मतलब देखो नाम तो पूरा याद रखो, ठीक है, 2-3 के बारे में बस नॉर्मल देख लो तो सब्जेक्टिव तो निकल जाएगा, ठीक है। नाम लेकिन आपको जैसे याद होना चाहिए कि कौन कौन से जोन है, जैसे नियार्टिक रीजन है, पैलियार्टिक रीजन है, नियोट्रॉपिकल रीजन है, तो ये ऐसे याद होना चाहिए, नेमिंग याद होनी चाहिए, ठीक है। समझिए जो नियार्टिक रीजन है ये इनकम्पास करता है। आप देखो ये पूरी थ्योरी है, कुछ यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, कुछ समझना नहीं है, केवल सुनना है। कॉपी या पेन लेके मत बैठो, केवल सुनो आराम से, ठीक है। ये इनकम्पास करता है most of the North America, नाम से समझ में आ रहा है, N for Nearctic, N for North America, ठीक है। जिसमें आपको ट्रॉपिकल रीजन्स दिखाई देते हैं, जहां पर आपको डाइवर्स इकोसिस्टम दिखाई देगा जो कि tundra to desert and temperate forest तक फैला होगा। समझ रहे हो आप? हिंदी वाले बच्चों आप लोग यहाँ से अपने नोट्स प्रिपेयर कर लेना। पैलियार्टिक रीजन क्या है, इसमें यूरोप आता है, Asia north of the Himalaya and north, northern Africa, ये इंक्लूड करता है डाइवर्स हैबिटेट, जिसमें आप बोरियल फॉरेस्ट देखते हो, स्टीप्स देखते हो एंड टुंड्रा देखते हो। तो आपसे पूछा जा सकता है कि स्टीप्स जो है वो किस रीजन में आता है, बायोजियोग्राफिकल रीजन हमारे वर्ल्ड में, ठीक है। फिर नियोट्रॉपिक, अ, जो रीजन है उसमें, अ, साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका आता है, जिसे हम कैरिबियन आइलैंड के नाम से जानते हैं। ये बहुत ज़्यादा, अ, पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पर वास्ट रेन फॉरेस्ट पाया जाता है, बहुत डाइवर्स फ्लोरा होते हैं एंड यहाँ पर स्पीसीज रिचनेस काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कैरिबियन आइलैंड जो है वो किस रीजन में आता है, तो नियोट्रॉपिकल रीजन में आता है। जब हम इसके एमसीक्यू सॉल्व कराएँगे ना तो प्लीज़ उस क्लास को अटेंड करिएगा, बहुत बेनिफिशियल क्लास होगी वो, ठीक है। वैसे तो ऑलरेडी बहुत सारी बेनिफिशियल वीडियोस अवेलेबल हैं हमारे चैनल पे, तो विजिट करिएगा। एफ्रो ट्रॉपिकल रीजन की बात करें तो इसमें सब सहारन अफ्रीका आता है, जिसमें आपको मिक्स दिखेगा tropical rain forest, savannas and desert, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल ऑफ बायोडाइवर्सिटी दिखेगी, ठीक है। Then if you talk about the Indo Malayan region, तो इसमें आपको इंडियन सब कॉन्टिनेंट दिखेंगे, साउथ ईस्ट एशिया दिखेगा, इंडोनेशिया का कुछ पार्ट दिखेगा, इसीलिए इसका नाम इंडो मलयानन रीजन रखा गया है। एंड ये नन होता है, इसको क्यों जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, फिर mangrove and diverse wild life आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। Okay, then if you talk about the Australian region, तो यहाँ पर आपको Australia, New Zealand, New Guinea and इसके नेबरिंग जो आइलैंड्स हैं वो देखने को आपको ऑस्ट्रेलियन एशियन, अ, रीजन में दिखाई देगा। यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स इकोसिस्टम दिखेगा, rain forest, desert and coral reef आपको इस रीजन में देखने को मिलेंगे। फिर अगर हम बात करें ओशियानिक रीजन के बारे में, तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि ओपन ओशन होगा यहाँ पर, यहाँ पर आइलैंड पाए जाते हैं, प्लस यहाँ पर वाइड रेंज ऑफ आपको, क्योंकि नाम ही है ocean and ocean is all about your marine ecosystem, तो यहाँ पर मैराइन लाइफ बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये जैसा हमने बोला कि बायोडाइवर्सिटी क्या होता है, बायोडाइवर्सिटी जो जैव विविधता है वही होती है। तो अगर हम किसी रीजन को बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से बांट रहे हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पर स्पीसीज रिचनेस ज़्यादा होगी, वहाँ पर, अ, जो, अ, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, मतलब डेजर्ट है, आपको पैटर्न्स दिखेंगे काफ़ी सारे, है ना, इसी वजह से तो हम उसे बांट रहे हैं। तो सारी चीज़ में सेम ही कंटेंट है, कुछ चीज़ें बस अलग हैं, तो उसे हमने बताया ऊपर आपको, तो वो चीज़ें आप याद रखिएगा, ठीक है। फिर सेम चीज़ अगर हम इंडिया के बारे में बात करें कि हमारे इंडिया में कौन-कौन से बायोजोग्राफिक रीजन्स हैं, तो यहाँ पर भी काफ़ी सारे हैं, जैसे कि ट्रांस हिमालयन हो गया, अ, हिमालयन हो गया, जैसे आप ये रीजन्स देखते जाना, देखो this is your trans Himalayan, ठीक है। फिर उसके बाद आप ये वाला जो रीज़न देख रहे हो दिस इज़ योर हिमालयन। फिर येलो वाला रीज़न जो है ठीक है, दिस इज सेमी एरिड। उसके बाद फिर ये वाला रीजन जो है गैंगे, गैंगेटिक प्लेन्स हैं आपके, है ना, ग्रीन वाला जो रीजन है दिस, ये जितना भी ग्रीन दिखाई दे रहा है, ओके। फिर डेजर्ट आप देखो ये सारा, फिर एक मिनट, ये, ये डेक्कन पेनिनसुलर है, ठीक है, आपको ये वेस्टर्न घाट दिखाई देगा, फिर आपको नॉर्थ ईस्ट दिखाई देगा, फिर आपको डेजर्ट यहाँ, यहाँ देखो ये डेजर्ट है, ठीक है, यहाँ डेजर्ट दिखाई देगा। मैंने भी पता नहीं यहाँ सोच के क्या बो-, <laughs> क्या बोला, ठीक है, तो कलर डिफ्रेंशिएशन नहीं हो पा रहा था। फिर आइलैंड आपको वही पानी की तरफ दिखाई देगा, जहाँ जहाँ पानी होगा वहाँ वहाँ आइलैंड आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये आपके बायोजियोग्राफिक रीजन्स हैं हमारे इंडिया के। इसमें आपने, आ, आपको कुछ ही पढ़ने हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। ट्रांस हिमालयन रीजन में आपको कोल्ड डेजर्ट दिखाई देंगे, लद्दाख का, लाहौल स्पीति का, ठीक है। ये जो रीजन्स हैं ये आपके ट्रांस हिमालयन रीजन में आते हैं, जो कि इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में देखने को मिलता है। यहाँ पर स्पार्स वेजिटेशन होता है, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन होता है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें हिमालयन रीजन की, तो यहाँ पर हिमालयन माउंटेन्स, अ, आपको दिखाई देंगे, बड़े बहुत लंबे लंबे ही आपको माउंटेन्स दिखाई देंगे, पहाड़ दिखाई देंगे। यहाँ पर forest, alpine meadows and diverse wild life आपको दिखाई देगा इस रीजन में। फिर इंडियन डेजर्ट रीजन में आप देखोगे तो राजस्थान साइड जाओ तो आपको डेजर्ट दिखाई देगा वेस्टर्न इंडिया में। फिर यहाँ पर एरिड लैंडस्केप होता है, थॉर्नी वेजिटेशन होता है और डेजर्ट फौना आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है, लाइक कैक्टस वगैरह। फिर सेमी एरिड रीजन में आपको span part of north western and central India आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप mix of arid and semi arid landscape देखोगे और यहाँ पर आपको श्रब, फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल वेजिटेशन को हम सेमी एरिड बोल देते हैं। फिर वेस्टर्न घाट, जहाँ पर आपको rich biodiversity and high level of endemism दिखेगा, मतलब काफ़ी सारे टेक्सॉन्स आपको दिखाई देंगे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो होता है यहाँ पर मोस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट जो होता है और एवरग्रीन फॉरेस्ट, ये सभी इस वेस्टर्न घाट को सपोर्ट करते हैं, मतलब आपको सब कुछ यहाँ देखने को मिलेगा, इंक्लूडिंग मैनी इंडेमिक जो स्पीसीज होती हैं वो भी आपको इस रीजन में देखने को मिल जाएगी वेस्टर्न घाट में। वेरी रिच स्पीसीज रिचनेस बहुत ज़्यादा होती है। उसके बाद, अ, ईस्टर्न घाट की बात करें तो ये भी सिमिलर होती है वेस्टर्न घाट की तरह, लेकिन यहाँ पर लोअर लेवल ऑफ इंडेमिज्म होता है, ठीक है, मतलब कि उतने ज़्यादा आपको टेक्सॉन्स नहीं दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको ट्रॉपिकल ड्राई, अ, फॉरेस्ट दिखाई देगा, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट दिखाई देगा, फिर स्क्रब लैंड्स दिखाई देंगे, unique plant species adapted to the regions climate. काफ़ी का, अ, सारी आपको यूनिक स्पीसीज आपको ईस्टर्न घाट में दिखाई दे देगी। अगर हम बात करें कोस्टल जोन की, तो यहाँ पर आपको कोस्टल प्लेन्स ऑफ इंडिया की बात करते हैं, जहाँ आपको मैनग्रोव फॉरेस्ट, ठीक है, Mangrove forest, tidal wetland, salt marshes यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पर भी आपको बायोडाइवर्सिटी ठीक ही ठाक दिखेगी क्योंकि रीज़न ही उसी का है। और सेलाइन कंडीशन में जो स्पीसीज होती हैं वो आपको कोस्टल जोन में ना ऐसे ही अडेप्ट करते हुए दिखेंगी, ठीक है। जहाँ पे सॉल्टिनिटी कोस्टल जोन में होती है तो ऐसे ही ऑर्गेनिज्म दिखेंगे जो उस जो सॉल्ट है उसके लेवल को टॉलरेट कर सके, ठीक है। तो ये आपका कुछ जोन्स था हमारे इंडिया का अगर हम बात करें तो। सेम अगर हम इंडिया के एग्रो इकोलॉजिकल की बात करें, एग्रो इकोलॉजिकल रीजन्स क्या होते हैं, ये ऐसे जियोग्राफिकल रीजन्स एरियाज हैं जिनके पास यूनिक कॉम्बिनेशन होता है क्लाइमेट का, सॉइल का, टोपोग्राफी का एंड अदर इन्वायरमेंटल फैक्टर्स का, जो हमारी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस एंड प्रोडक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती हैं। What is agro? Agro means agriculture, okay. उसके बाद अगर हम बात करें इकोलॉजिकल तो सेम ही चीज़ है, आपको इकोलॉजी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस एंड प्रोडक्शन आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर हम इंडिया के कॉन्स्टेंट में, कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो एग्रो इकोलॉजिकल रीजन्स को हम क्लासीफाई करते हैं कुछ फैक्टर्स पर जो हमें गाइड करते हैं कि हम कैसे एग्रीकल्चरल प्लानिंग कर सकते हैं, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं उस रीजन में, और वहाँ के रीजन की स्पेसिफिक नीड एंड कंडीशन को बहुत ही अच्छे से हम जानने की कोशिश करते हैं। क्यों जानने की कोशिश करते हैं? क्योंकि हमें एग्रीकल्चर करना है, बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्शन करना है, एंड सेकेंड हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट कुछ नई चीज़ों के बारे में जानना है। तो एग्रो इकोलॉजिकल रीजन हमारे इंडिया के काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एंड इंपॉर्टेंट रीजन्स होते हैं। अगर हम बात करें कौन कौन से रीजन है तो वेस्टर्न हिमालयन रीजन जो कि आपके जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड को इंक्लूड करता है। कौन कौन से रीजन? ऊपर वाले रीजन, ठीक है, ये जो ऊपर वाले रीजन होते हैं उनमें जो जम्मू कश्मीर आता है, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड आता है इंडिया का, वो आपको इस रीजन में दिखाई देगा। यहाँ पर कोल्ड टेम्परेचर होता है, हाई एल्टीट्यूड एग्रीकल्चर होता है, जैसे कि एप्पल्स, पियर्स एंड पोटैटोज जो हैं ये यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा इनकी क्रॉपिंग देखने को बहुत ज़्यादा आपको वेस्टर्न हिमालयन रीजन में मिलता है, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि वेस्टर्न हिमालयन रीजन में कौन कौन से पार्ट आते हैं इंडिया के। सेकेंड आपसे पूछा जाता, पूछा जा सकता है कि एप्पल जो है वो किस रीजन में हमारे जो इंडिया है उसके किस रीजन में आ, उसकी क्रॉपिंग होती है, ठीक है। बेस्ट कौन सा रीजन होगा। रीज़न मैं बार बार बोल रही हूँ तो region is all about your this region, not your this region. कारण वाला रीज़न नहीं बोल रही हूँ, क्षेत्र वाला रीज़न बोल रही हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सेकेंड तो वो होता है ईस्टर्न हिमालयन रीजन। हमने वेस्टर्न की बात कर ली, अब हम ईस्टर्न की बात करेंगे। तो इसमें अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम एंड नॉर्थ, ये वेस्ट बंगाल वाला पार्ट आएगा। तो हमने ये बात कर ली, ठीक है। अब इधर वाली बात करेंगे हम, ये जो इंडिया का पार्ट है, ठीक है, इतना।
वेट अ मिनट, ठीक है, ये बात कर ली, ये बात की हमने वेस्टर्न की। अब हम बात करने वाले हैं ईस्टर्न की, जहाँ पर आपको वेस्ट बंगाल वगैरह दिखाई देगा, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, तो ये सारे आपके पार्ट जो होंगे वो हमारे ईस्टर्न हिमालयन रीजन में आएंगे। इसमें आपको डाइवर्स एग्रीकल्चर कर, देखने को मिलेगा, राइस की, मेज़, टी, सिट्रस फूड, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर मॉडरेट होता है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट, ये, ये स्लाइड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जो एग्रो इको, जो इकोलॉजिकल रीजन्स है they are very much important. तो कुछ और याद करना चाहे नहीं इस टॉपिक से, ये सारी चीज़ें याद कर लेना, ठीक है। तो कौन से रीजन में क्या पाया जाता है वो चीज़ें याद करनी है। लाइक आपको पता होगा आ, कि अरुणाचल प्रदेश हो गया या सिक्किम हो गया, तो they are very much popular for the rice production, maize production, tea production, ये सारी चीज़ों के लिए ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। तो नाम से अगर आप थोड़ा सा भी टच में हो गए करंट के, ठीक है, मतलब करंट के टच में, ये नहीं इलेक्ट्रिसिटी के वाले करंट के टच में नहीं बात कर रही हूँ, करंट अफेयर्स के अगर उसमें हो गए टच में, तो चीज़ें तुम्हें कुछ ज़्यादा ही याद हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद लोअर गैंगेटिक प्लेन की बात करें तो लोअर गैंगेटिक प्लेन में आपको वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको फर्टाइल प्लेन्स दिखाई देती हैं। इसी वजह से यहाँ पर राइस जो मेन क्रॉप होती है ना, ये again the most important thing, ठीक है, मैं बार बार कह रही हूँ इस वाले टॉपिक को पूरा रट जाना, ठीक है, कि मेन क्रॉप जो होती है वो राइस, वीट, शुगर केन होता है, जूट होता है, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो गंगा है, जो सॉयल है वो एलुवियल सॉयल होती है जो कि काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल होती है। That's why जब जो प्रोडक्शन होता है राइस का, वीट का, ठीक है, जो चावल है, गेहूं है, गन्ना है, जूट है, ये सब कुछ काफ़ी अच्छे से यहाँ पर इनकी क्रॉपिंग हो जाती है। आ, क्यों हो जाती है तो ये याद रखना, एलुवियल सॉयल प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सेंट्रल प्लेट्यू एंड हिल्स की, तो यहाँ पर इंक्लूड होता है मध्य प्रदेश का रीजन, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र का रीजन, ठीक है। कौन कौन से region? Madhya Pradesh that is MP, Chhattisgarh and Maharashtra. यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स एग्रीकल्चर देखने को मिलेगा। यहाँ आपको वो चीज़ें देखने को मिलेगी जो आप होता है ना, आप, आप सोचते हो कि कैसे सोयाबीन निकलता होगा, कैसे सोयाबीन बनता होगा, तो सोयाबीन हो गया, मिलेट हो गया, पल्सेस हो गए, ऑयल सीड ग्राउंड्स हो गए, ठीक है। तो ये सारे जो हैं वो प्लेट्यू, इस सेंट्रल प्लेट्यू और हिल्स पे आपको देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पर हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर जो होता है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। What is horticulture and what is floriculture, can you tell me? तो देखो अगर हम बात करें हॉर्टिकल्चर एंड फ्लोरिकल्चर की, तो दोनों ही ब्रांचेज हैं हमारे एग्रीकल्चर की, जो कि जो कल्टीवेटिंग प्लांट्स हैं ना उन पे फोकस करती हैं, लेकिन दोनों के डिफरेंट एस्पेक्ट हैं। जैसे अगर हम, हम हॉर्टिकल्चर की बात करें तो इसमें आपको साइंस, आर्ट एंड बिजनेस सिखाया जाता है, किया जाता है इसमें, जहाँ पर आप फ्रूट की या वेजिटेबल्स की या फ्लावर्स की या ऑर्नामेंटल फ्लावर्स का आप क्या करते हो, आ, होता है ना, रियरिंग करते हो, एक तरीके से आप कल्चर उसी को बोलते हैं कि आप देखभाल करते हो, सीखते हो, और प्रोडक्शन करते हो। प्लस फ्लो फ्लोरिकल्चर जो है ये स्पेशली डील करता है फ्लावर एंड ऑर्नामेंटल प्लांट जो होते हैं उनके कल्टीवेशन के लिए, जो कि हमारे कॉमर्शियल एंड डेकोरेटिव पर्पजेज के लिए यूज़ आते हैं। ठीक है, तो ये हमारे सेंट्रल प्लेट्यू एंड हिल्स में आपको देखने को मिलता है। फिर वेस्टर्न ड्राई रीजन, नाम से ही समझ में आ रहा है ड्राई है, डेजर्ट वाला रीजन है, तो राजस्थान आएगा, गुजरात आएगा, कुछ पार्ट हमारे महाराष्ट्र का आएगा। फिर एग्रीकल्चर यहाँ पर चैलेंजिंग होता है क्योंकि वाटर स्कैरिसिटी, जो पानी है उसकी कमी होने की वजह से यहाँ पर जो कृषि है, जो एक होता है ना कि चुनौतीपूर्ण हो जाती है। ठीक है, यहाँ पर आपको मिलेट, पल्सेज, ऑयल सीड्स देखने को मिलेंगे और कुछ लाइव स्टॉक मतलब कि एनिमल्स को आ, उनकी रियरिंग देखने को आपको यहाँ पर मिलेगा। फिर साउदर्न प्लेट्यू एंड हिल्स में आपको कर्नाटका का रीजन, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, ये सब देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे क्रॉप्स दिखेंगे। आप देखते हो केरला, केरला नाम सुनते ही आपके दिमाग में क्या आता है? केरला नाम सुनते ही दिमाग में काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी आती है, ग्रीन प्लांट्स आता है, है ना। तो यहाँ पर आपको एंड हाँ, coconut is the main thing, तो कॉफ़ी, पल्सेज, मिलेट, राइस ये सब देखने को मिलता है आपके क्रॉपिंग में। हिली रीजन में, हिली एरिया में आपको कोकोनट देखने को मिलता है। काफ़ी सारे स्पाइसेस, रबर्स कोस्टल रीजन में आपको इसी बायोजियोग्राफिकल रीजन ऑफ इंडिया में आपको दिखाई ये सब देता है। ठीक है, सेवन्थ है कोस्टल प्लेन्स। तो यहाँ पर आपको फर्टाइल प्लेन्स दिखेंगे ईस्टर्न एंड वेस्टर्न कोस्ट के अलोंग। ठीक है, इसमें पूर्वी और पश्चिमी तटों के उपजाई मैदान शामिल होते हैं। इसमें आप एग्रीकल्चरल प्रोसेसेस देखते हो, काफ़ी डाइवर्स होता है। आपको राइस, कोकोनट, स्पीसीज, कैश्यू मतलब काजू वगैरह भी आपको इसी रीजन में देखने को मिलता है उनकी क्रॉपिंग। यहाँ का ह्यूमिड कोस्टल एरिया होता है, यहाँ फ्रूट, वेजिटेबल, फ्लोरिकल्चर काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है इस रीजन में। ठीक है, तो that's all about your agro ecological regions of India. Now we will talk about the floristic region of India. Okay, now what is floristic region? As the name suggest itself, floristic region जो है वो प्लांट स्पीसीज के ही लिए है। और यहाँ पर असेंबलेंस की बात करते हैं हम, सेम ही चीज़ है कि क्लाइमेट, सॉयल, टोको टोपोग्राफी जो है उसके द्वारा इनको डिफ्रेंशिएट किया गया है। यहाँ ये जो रीजन्स होते हैं जैसे कि ट्रांस हिमालयन जोन जो होता है, अगेन ये आपके लद्दाख एंड लाहौल स्पीति वाले जो आपके रीजन्स हैं उन वही ट्रांस हिमालयन जोन होते हैं। यहाँ पर आपको स्पार्स वेजिटेशन देखने को मिलेगा, एल्पाइन एंड डेजर्ट फ्लोरा देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको। यहाँ रेनफॉल भी कम होती है। एक होता है हिमालयन जोन, हमारा अलग फ्लोरिस्टिक रीजन है जहाँ पर आपको Himalayan foot hills, temperate forest देखने को मिलता है, रिच बायोडाइवर्सिटी होती है, कॉर्नीफेरस आपको प्लांट दिखाई देते हैं, आपको ब्रॉड लीव्ड फॉरेस्ट दिखाई देता है और काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पर एनिमल की स्पीसीज एंड प्लांट की species that is flora and fauna दिखाई देगा। पेनिसुलर जोन जो है इसमें आपके डेक्कन प्लेट्यू आते हैं जो रीजन्स को ज्वाइन करते हैं। डाइवर्स वेजिटेशन होता है, deciduous forest, scrubland, grassland, tropical rain forest, ये सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाई देगा। एंड इंडेमिज्म जो है वो भी यहाँ पर काफ़ी हाई होगा। Western Ghat as the name suggest itself ऊपर ही पढ़ाया, वेस्टर्न घाट जो है उसकी हाई लेवल ऑफ इंडेमिज्म होती है और काफ़ी ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी होती है। Tropical rain forest, moist deciduous forest and evergreen forest जो होता है ये सपोर्ट करता है वैरायटी ऑफ प्लांट स्पीसीज को, ठीक है। ईस्टर्न घाट सिमिलर होता है वेस्टर्न, सेम ही चीज़ है, ठीक है। ये सब सेम ही चीज़ है जो हमने ऊपर आपको पढ़ाया है। दोनों ही फ्लोरिस्टिक रीजन ऑफ इंडिया जो है एंड एग्रो इकोलॉजिकल जो है, they both are like somewhat same, ठीक है। आ, तो इस चीज़ को आपको ना इंडिविजुअली तैयार करने की ज़रूरत नहीं है, एक ही पास सारे नाम लिखना और उन सभी को एक ही साथ क्या करना, याद कर लेना। कहीं कहीं आपको फ्लोरिस्टिक जो रीजन्स होते हैं ना, आ, उसमें आपको Mediterranean region, the Amazon rain forest and the Australian out जो बैक है वो भी देखने को मिलेगा। तो वो सारी चीज़ें भी आप याद रखना, ठीक है। क्या क्या बोला हमने, इसके एग्जाम्पल्स फ्लोरिस्टिक रीजन के, वेट अ मिनट। तो अगर हम एग्जाम्पल्स की बात कर लें फ्लोरिस्टिक रीजन की और, तो आपको ना एक मेडिटेरियन रीजन दिखाई को दे, दिखाई देगा, दिखाई को देगा क्या होता है, ठीक है। फिर Amazon rain forest and then Australian outback, आपको ये सारे, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनकी यूनिक असेंबलेंज यहाँ पर आपको दिखाई देती है स्पीसीज़ की। तो ये चीज़ आप फ्लोरिस्टिक रीजन में देख सकते हो। These three terms are very important, ठीक है। तो इसे याद रखना। क्या क्या बोल रही हूँ मैं दोबारा से इसे नोट कर लो। मेडिटेरियन रीजन, फिर Amazon rain forest and Australian outback जो है, these are very important example for your floristic region, ठीक है। चलो नेचुरल वेजिटेशन समझते हैं हमारे इंडिया का कि नेचुरल वेजिटेशन कैसा है, ठीक है। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के पास काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स नेचुरल वेजिटेशन होता है, क्योंकि climate, topography and soil condition जो है वो वेरी करती है, है ना। और मेजर यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट दिखाई देता है नेचुरल वेजिटेशन में, जो कि आपको Western Ghat and north eastern India में दिखाई देगा, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की तरफ, ठीक है। यहाँ पर आपको डेंस एवरग्रीन फॉरेस्ट दिखाई देती है, आपको ट्रीज़ की स्पीसीज काफ़ी ज़्यादा दिखाई देती है, जैसे कि टीक, रोज़वुड एंड बैम्बू। यहाँ रेनफॉल हाई होता है, वार्म टेम्परेचर होता है, जो कि लश वेजिटेशन को सपोर्ट करता है, ठीक है। तो क्या याद रखना है, सबसे पहले तो याद रखना इनका टीक, रोज़वुड एंड बैम्बू, ठीक है, ये याद रखना है। यहाँ हाई रेनफॉल होता है और कौन-कौन से पार्ट हैं जो इसमें इंक्लूडेड हैं वो चीज़ें आपको याद रखनी है। ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट की बात करें तो ये सेंट्रल एंड साउदर्न इंडिया में डोमिनेंट है, प्री डोमिनेंट है। और यहाँ पर जो फॉरेस्ट होते हैं उनकी लीव्स जो होती हैं ड्राई सीजन में जो होती हैं ना वो झड़ जाती हैं, सेट हो जाती हैं जब ड्राई सीजन आता है। तो यहाँ की जो इम्पोर्टेंट मेन आपको ट्रीज दिखेंगी वो साल, टीक एंड बैम्बू दिखे, दिखेगा। यहाँ वाइल्ड लाइफ बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलती है, टाइगर, एलिफेंट, एंड काफ़ी सारे अदर जो वाइल्ड लाइफ होती हैं वो आपको देखने को मिलेगी। Tropical thorn forest and scrub एक अनदर नेचुरल वेजिटेशन है हमारे इंडिया का। यहाँ आपको semi arid and arid region of Rajasthan, Gujarat and Deccan plateau देखने को मिलेगा। यहाँ आपको थॉर्नी स्क्रब्स, स्क्रब नहीं श्रब, ठीक है, जो हर्ब से बड़े होते हैं, ट्री से छोटे होते हैं, ऐसे श्रब देखने को मिलेंगे। कैक्टी आपको दिखेगा, मतलब कैक्टस वगैरह देखने को मिलते हैं, जिनके थॉर्न, ठीक है, नुकीले थॉर्न निकल, निकले हुए होते हैं। Because क्यों निकले हुए होते हैं, क्यों डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं उनकी लीफ नहीं थॉर्न होते हैं, can you tell me the reason behind it, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो ग्रासेस होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती हैं और क्योंकि उन्हें ड्राई कंडीशन में अपने आप को अडेप्ट करना होता है। अगर वो पतली सूखी रहें नॉर्मल सी तो वो ड्राई कंडीशन में मर जाएंगी, तो इस वजह से उन्हें हार्ड बनना पड़ता है। उसके बाद यहाँ का जो कॉमन ट्री स्पीसीज है, again this is very important, याद रखिएगा, एकाइया और बबूल जो है, ये बबूल जो है ना, ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कॉमन ट्री है, कॉमन ट्री की स्पीसीज है। फिर माउंटेन फॉरेस्ट की बात करें तो ये हिमालयन रीजन में आपको दिखाई देगा। एल्टीट्यूड रीजन डिफरेंट करता है, डिफरेंट होता है, यहाँ पे वेरी करता है। यहाँ पर sub alpine forest of oak, rhododendron and pines आपको दिखाई देंगे, जहाँ पर लोअर एल्टीट्यूड होता है, alpine meadow and shrub at higher elevation. आपको यहाँ पर जितने भी क्रॉपिंग वाले नेम है ना वो सारे याद करने पड़ेंगे, ठीक है। अब मैनग्रोव फॉरेस्ट की बात करें तो ये आपको कोस्टल रीजन सुंदरबन, वेस्ट बंगाल की तरफ, अंडमान निकोबार आइलैंड की तरफ एंड कुछ पार्ट केरला एंड तमिलनाडु जो हैं वो मैनग्रोव फॉरेस्ट का रीजन कवर करते हैं। यहाँ सॉल्ट टॉलरेंट फॉरेस्ट इसे माना जाता है। यहाँ पर मैनग्रोव ट्रीज पाए जाते हैं जिनके, जिनका ये एडेप्टेशन होता है कि वो ब्रैकिश वाटर मतलब खारे पानी में वो अपने आप को काफ़ी अच्छे से रख पाएँ। तो यहाँ ऐसे ही प्लांट आपको मिलेंगे जो खारे पानी में सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक है। इनके पास काफ़ी ज़्यादा न्यूमरस स्पीसीज होती हैं हमारे मैनग्रोव फॉरेस्ट में। फिर डेजर्ट वेजिटेशन अगेन आपको राजस्थान के साइड, गुजरात के कुछ पार्ट्स में दिखाई देगा। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पार्स वेजिटेशन होता है, विरल वनस्पति मतलब ठीक ठाक नहीं होता है, काफ़ी हार्ड वेजिटेशन आप यहाँ माना जाता है। यहाँ पर जो श्रब्स होते हैं वो थॉर्नी होते हैं, ड्रॉफ्ट रेजिस्टेंट ग्रासेस होती हैं और सेक्यूलेंट प्लांट होता है जैसे कि cacti and euphorbia, very important, ठीक है। यूफोर्बिया जो है this is very important and cacti also. तो कैक्टी तो आपको पता है, डेजर्ट आप जानते हो, रीजन भी पता चल जाएगा, Rajasthan and some part of Gujarat, लेकिन यूफोर्बिया याद रख लेना। फिर आपको well adapted arid condition with low rainfall, rainfall यहाँ पर कम होती है। फिर अब हम कुछ टर्म्स की बात करेंगे, ये सारा हमने बात कर लिया। Now we will gonna move on the term portion जो आपके सिलेबस में इंक्लूड किया गया है। ओके, तो पहला uh, आपका जो टर्म है वो दिया गया था स्टैटिक प्लांट ज्योग्राफी। क्या होता है इसका मतलब? स्टैटिक मतलब होता है कि uh, रुका हुआ, थमा हुआ एक ही जगह पर, उसे हम स्टैटिक कहते हैं। और प्लांट ज्योग्राफी मतलब कि वही अगेन हम uh, जब भूगोल पढ़ते हैं हमारे पौधों की, तो देखो जब आ, ये जो स्टैटिक प्लांट ज्योग्राफी होती है ये डील करती है करंट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पैटर्न की, प्लांट्स की, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, एक टाइम है, ठीक है, एक जगह है, वहाँ का हमें प्लांट ज्योग्राफी जानना है, तो उस टाइम पर वहाँ का जो डिस्ट्रीब्यूशन है स्पीसीज का, उसका क्या पैटर्न है उन पौधों में, जब हम उसकी पढ़ाई करते हैं तो हम उसे स्टैटिक प्लांट ज्योग्राफी बोलते हैं। इसमें आपके खास करके climate, soil, topography and human activities जो कि प्लांट के डिस्ट्रीब्यूशन को अफेक्ट कर रही हैं, उनके बारे में हम काफ़ी ज़्यादा डिस्कस करते हैं, केंद्रित होता है ये। फिर फ्लोरिस्टिक प्रोविनेंसेस एक ऐसे रीजन्स होते हैं जहाँ पर आपको डिफरेंट प्लांट कम्युनिटीज़ दिखाई देंगी जो कि सिमिलर इकोलॉजिकल कंडीशन में जन्म ले रही होंगी। मतलब एक ही एरिया है, इकोलॉजिकल कंडीशन सेम है, लेकिन species are very much different, ठीक है, plant communities are very different in a same area, तो उसे हम फ्लोरिस्टिक प्रोविनेंस कहते हैं। ये जो प्रोविनेंस होते हैं ये क्लासीफाई करने में बड़ा हेल्प करते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न होता है प्लांट स्पीसीज का उसको समझने में हेल्प करते हैं पूरे ज्योग्राफिक एरिया में, ठीक है। ये दो टर्म क्लियर हुआ। फिर इंडेमिज्म, बार बार ये टर्म आ रहा है, ये रिफर करता है फेनोमेना जिसमें एक स्पीसीज एक्सक्लूसिवली एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिक एरिया में पाया जा रहा है और कहीं नहीं पाया जा रहा है, ठीक है। वर्ल्ड का एक ऐसा एरिया जहाँ पर वो इस एक स्पीसीज है जो केवल इसी एरिया में पाया जा रहा है and the rest of the world is unknown, ठीक है, कोई जानता नहीं है इसे और ना ही ये स्पीसीज किसी और को जानती है, ये सिर्फ इसी एरिया में पाई जा रही है, तो इसे हम इंडेमिज्म कहते हैं। अगर आपको उस स्पीसीज को देखना है तो आपको उसी जगह पे जाना पड़ेगा, दिस इज योर इंडेमिज्म, ठीक है, nowhere else. Endemism species indicators होते हैं यूनिक इन्वायरमेंटल कंडीशंस के एंड ये कंजर्वेशनल एफर्ट में क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। इकोलॉजिकल नीश क्या होता है, बार बार पढ़ाया है, जो रोल एंड पोजीशन होती है स्पीसीज की हमारे एक इकोसिस्टम में, उसे हम इकोलॉजिकल नीश कहते हैं। इसमें एक स्पीसीज का दूसरे स्पीसीज के साथ इंटरेक्शन कैसा होता है, एक ऑर्गेनिज्म का दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ इंटरेक्शन कैसा होता है, इसके बारे में पढ़ते हैं। प्लस एबायोटिक एंड बायोटिक दोनों जो है ना वो एक दूसरे में इंटरेक्ट कैसे करती हैं, उनका हम बात करते हैं, ठीक है। ये इकोलॉजिकल नीश जो होता है ये हेल्प करता है प्लांट को प्रिडिक्ट करने में कि वो कैसे हमारे इन्वायरमेंटल जो चेंजेस हैं उनको वो रिस्पॉन्स कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी हो जा रही है तो वो क्या कर रहे हैं, है ना। डिफरेंट जो आपके इन्वायरमेंटल चेंजेस होते हैं उनके अनुसार जो प्लांट है वो कैसे अपने आप को अडेप्ट करता है, ये सब कुछ हम इकोलॉजिकल नीश के द्वारा पता लगा पाते हैं। फिर डायनामिक प्लांट ज्योग्राफी, डायनामिक मतलब होता है गतिशील, जो कभी रुका ही नहीं। स्टैटिक मतलब होता है रुका हुआ, डायनामिक मतलब मतलब होता है कोई रुका ही नहीं वो। तो डायनामिक मतलब क्या कि हिस्टोरिकल प्रोसेसेस एंड मैकेनिज्म जो जिसने हमारे प्लांट को, जो हमारा प्लांट है उसकी डिफरेंट स्पीसीज हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन हर एक जगह पर अलग-अलग है, तो इवोल्यूशनरी टाइम स्केल पर हमारे पौधे किस तरीके से अपनी स्पीसीज को स्पीसीज पैटर्न को उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया है, जब हम उसकी स्टडी करते हैं, मतलब देखो गतिशील है ना, हम पूरे इवोल्यूशनरी टाइम स्केल की बात कर रहे हैं, हम हिस्ट्री की बात कर रहे हैं जो कभी रुका ही नहीं। हम बात कर रहे हैं कि समय बदलते बदलते कैसे जो हमारे प्लांट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो होता गया है, ठीक है, डिफरेंट पैटर्न्स कैसे बनते गए हैं। तो जब हम इन सब चीज़ों की स्पीसीज स्पेसिफिकली बात करते हैं तो हम उसे डायनेमिक प्लांट ज्योग्राफी कहते हैं, ठीक है। इसमें आपके कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट जैसे फैक्टर्स को कंसिडर किया जाता है, इन कंसिडरेशन लाया जाता है, पढ़ा जाता है। फिर क्लाइमेट चेंज के बारे में पढ़ा जाता है, बायोटिक इंटरेक्शन जो कि प्लांट डिस्पर्जन एंड इवोल्यूशन के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उन सभी के बारे में हम इसमें डिस्कस करते हैं। फिर है phytogeography, अगेन नाम ही पता है कि प्लांट की ज्योग्राफी, ये एक डायनेमिक प्लांट ज्योग्राफी का एक एस्पेक्ट है जहाँ पर आप स्टडी करते हो प्लांट स्पीसीज के डिस्ट्रीब्यूशन के, उनके वेजिटेशनल टाइप के। सेम ही है ना phytogeography, अभी तो पढ़ाया, ऊपर ही तो बताया ना, उसी का एक छोटा सा आपके लिए डेफिनेशन है, ठीक है। फिर बायो जो, जो हमारे जियोग्राफिक बैरियर्स हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो ये आपके बैरियर्स होते हैं माउंटेन रेंज, ठीक है, बड़े बड़े पहाड़ होते हैं वो बैरियर बन जाते हैं, वो जो बाधाएँ हैं वो स्पीसीज के लिए बन जाती हैं। ओशियंस हो गए, डेजर्ट हो गए, ये काफ़ी दूर दूर तक फैले हुए हैं जिसकी वजह से जो एरियाज हैं वो बटे हुए हैं, तो इसे ही हम बैरियर कहते हैं। तो प्लांट डिस्पर्जल के लिए ये बैरियर बन सकते हैं। एक सीड को अगर उड़ के जाना है तो वो मात्र कुछ डिस्टेंस तक उड़ करके जा सकता है, ऐसा नहीं है कि वो एक पूरे के पूरे महासागर को वो पूरा फान के चला जाए, उड़ के वहाँ वहाँ पूरे पूरे के पूरे पहाड़ों को उसने आ, मैंने क्या कर दिया, वो मतलब सीड जो है वो कहे कि मैं पंछी बनूं उड़ता फिरूं, ठीक है। मान लीजिए कि ये आपका सीड है, ठीक है, ये सीड है और इसके पास है पंख, ठीक है, और ये मस्त उड़ रहा है, तो इसकी एक डिस्टेंस होगी कि मैं इतने ही दूर तक उड़ पाऊँगा। और आप इससे बोल रहे हो कि नहीं तुम उड़ो, इस पूरे पहाड़ को तुम एकदम जंप करो और यहाँ से उड़ करके दूसरे रीजन में चले जाओ, ये बिल्कुल नहीं होगा। तो ऐसे बायोजियोग्राफिकल जो बैरियर्स होते हैं हम उन्हीं की बात कर रहे हैं, ठीक है, कि जो प्लांट डिस्पर्सल और आइसोलेशन का कारण बन जाती हैं हमारे प्लांट पॉपुलेशन में, तो वो हमारे माउंटेन रेंजेस हो गए, ओशियंस हो गए, डेजर्ट हो गए, ये बैरियर की तरह काम करते हैं, ठीक है। आ, फिर लैंड ब्रिजेस हो गया, कॉरिडोर्स हो गए, ये भी plant migration and gene flow के लिए एक बैरियर जो है वो बन जाती हैं, जिसकी वजह से एक स्पीसीज एक ही जगह पर रह जाती है, वो दूसरी जगह पर नहीं आ पाती है, ठीक है। फिर सेकेंड अगर हम बात करें तो हमारा है इवोल्यूशनरी एडेप्टेशन, ये प्ले करता है क्रूशियल रोल हमारे प्लांट के डिस्ट्रीब्यूशन को समझने के लिए। और ये स्पीसीज जो डेवलप होती हैं जिनके पास स्पेशल स्पेशल ट्रेट्स होते हैं, वो कैसे सर्वाइव कर रही हैं, कैसे रिप्रोड्यूस कर रही हैं एक स्पेसिफिक इन्वायरमेंटल कंडीशन में, उसे भी हम आ, समझते हैं हमारे इवोल्यूशनरी एडेप्टेशन में, ठीक है। ये फॉर्मेशन करता है जो इवोल्यूशनरी एडेप्टेशन है, एक स्पीसीज अलग अलग इन्वायरमेंटल चीज़ों में जा करके अडेप्ट कर रही है, अपने आप को उस, उस परिस्थिति के अनुकूल ढाल रही है, तो चेंजेस ला रही है ना, तो डिफरेंट प्लांट कम्युनिटीज़ बन जाते हैं डिफरेंट रीजन में इसी एडेप्टेशन के वजह से, ठीक है। फिर हमारे कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जो गवर्न करते हैं geographical distribution of plant. Again बार बार हमने बात की कि जो बायोजियोग्राफिकल रीजन है वो क्लाइमेट, सॉइल, टोपोग्राफी, इन सभी के वजह से क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हुआ है। तो अब हम उनके बारे में पढ़ेंगे। तो क्लाइमेट जैसे कि टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशनल और सीजनल इन्फ्लुएंसेज जो है वो का, एक टाइप ऑफ प्लांट को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करती है। जो पर्टिकुलर एरिया में एक प्लांट को ग्रो करना है तो वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का प्रेसिपिटेशन, वहाँ का सीजन, ये सब कुछ काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करता है हमारे प्लांट को। डिफरेंट प्लांट स्पीसीज जो है उनका एक स्पेसिफिक क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट है और उनके डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न को वो सेव करता है। अब कोई प्लांट है जो नॉर्मल वाटर, फ्रेश वाटर में रहने वाला है, तो उसका जो आ, आ, मतलब एरिया है वो फ्रेश वाटर वाला है। अगर आप उससे ये एक्सपेक्टेशन रखो कि वो मैराइन वाटर में जा करके बहुत ही अच्छे से अडेप्ट कर ले तुरंत और आ, बहुत ही अच्छे से वहाँ पर ग्रो कर जाए, तो वो नहीं होने वाला है। वैसे ही जो हमारे कुछ प्लांट्स होते हैं वो हाई टेम्परेचर में सर्वाइव कर जाते हैं। कुछ प्लांट्स होते हैं जो लो, लो ही टेम्परेचर में केवल से केवल सर्वाइव करेंगे, हाई टेम्परेचर उनको मार देगा, ख़त्म कर देगा, तो वो हाई टेम्परेचर में नहीं सर्वाइव कर पाएँगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। और अगर आपको क्लाइमेट जो है वो प्लांट डिस्ट्रीब्यूशन को कैसे अफेक्ट कर रहा है इसका एक एग्जाम्पल भी देखना हो ना, तो आप टेम्परेचर एंड एल्टीट्यूड का एग्जाम्पल देखो, उनके बीच का रिलेशनशिप देखो। हमारे माउंटेनियस रीजन में जैसे जैसे एल्टीट्यूड इंक्रीज होता है ना, टेम्परेचर अपने आप ही डिक्रीज होने लगता है, जिसकी वजह से वेजिटेशनल जोन में चेंजेस आते हैं, जिसे हम एल्टीट्यूडनल जोनेशन कह देते हैं। इस रीजन में ना आपको हिमालय वाला रीजन बहुत अच्छे से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी जो आपके क्लाइमेट हैं, अगर हम उसके वजह से बात करें ना, तो क्लाइमेट की वजह से हम लोगों ने काफ़ी वेजिटेशंस बांटे हुए हैं, जैसे ट्रॉपिकल हो गया, टेम्परेचर हो गया, एल्पाइन हो गया। If you talk about the tropical, तो ट्रॉपिकल जो होता है ना, ये यहाँ पर लोअर एल्टीट्यूड होता है, और हमने बताया कि altitude is inversely proportional to your temperature. अगर यहाँ पर लो एल्टीट्यूड है तो टेम्परेचर क्या होगा, वार्मर होगा। तो यहाँ पर आपको tropical vegetation, tropical rain forest and deciduous forest देखने को मिलते हैं, only because of the change in your climate. तो इस तरीके से पैटर्न जो होती है ना स्पीसीज की, प्लांट स्पीसीज की, वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, ठीक है। फिर अगर if you talk about the temperate vegetation, तो यहाँ एल्टीट्यूड इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर डिक्रीज हो गया। अभी आपको ट्रांजिशन दिखाई देगा टेम्परेट वेजिटेशन में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आ, कुछ कोनीफेरस ट्रीज दिखाई देंगी, जैसे पाइन, फिर स्पर्स। फिर अगर हम बात करें हमारे अल्पाइन वेजिटेशन की, है ना, यहाँ अल्पाइन वेजिटेशन की बात करें तो यहाँ हायर एल्टीट्यूड होता है और ये यहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो काफ़ी ज़्यादा कोल्ड होता है, क्योंकि बहुत हायर यहाँ पर आपको एल्टीट्यूड। मैंने इसको इस तरीके से याद किया था कि A for alpine and A for most extreme, आप देख सकते हो एल्टीट्यूड। तो एक्सट्रीम लेवल एल्टीट्यूड है तो यहाँ पर एक्सट्रीम लेवल कोल्ड हो जाएगा, टेम्परेचर जो है वो डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पर ट्रीज जो होती हैं वो बहुत होती है ना, कैसे ग्रासेस दिखाई देंगी, मॉसेज, लाइकेन, हार्डी श्रब, ये सारे आपको यहाँ पर अल्पाइन जो है वेजिटेशन में देखने को मिलता है। तो ये जो कैटेगरी बनी, ये जो वेजिटेशन क्रिएट हुआ, ये क्यों हुआ? Only because of the climate. If you talk about the soil, ठीक है, तो soil composition, fertility, drainage, pH, ये सब ग्रोथ एंड डिस्ट्रीब्यूशन को प्लांट की जो है ना उसको अफेक्ट करेंगे। प्लांट वेरी करता है different soil type, leading to the formation of soil dependent plant community. तो देखिए अगर हम बात कर लें सॉयल की, तो सॉयल, अ, के चेंजेस में जितना मैं, मैं याद करूँ, एसिडिक सॉयल्स होते हैं हमारे रेन फॉरेस्ट रीजन में, है ना, एल्कलाइन सॉलिड होते हैं हमारे एरिड रीजन में, लोमी सॉइल्स होते हैं टेम्परेट रीजन में, एंड वॉल्केनिक जो हमारे सॉइल्स होते हैं वो कुछ वॉल्केनिक आइलैंड में आपको देखने को मिलते हैं। तो ये रीज़न कैसे डिफाइन हुआ, ये जो रीजन्स हैं ये कैसे बने? ओनली because of the, uh, जो हमारे प्रिंसिपल है, बेसिक प्रिंसिपल जो सॉयल है उसके वजह से बना। क्या क्या बोला कि देखो रेन फॉरेस्ट रीजन में हमारे एसिडिक सॉयल होते हैं, हैवी रेनफॉल होता है, वार्म टेम्परेचर होता है, तो यहाँ पर जो सॉयल होता है ना वो, अ, लो इन न्यूट्रिएंट होगा क्योंकि एसिडिक है, और मॉइस्चर जो है उसको रिटेन ये काफ़ी अच्छे से कर लेता है। जो यहाँ पर प्लांट स्पीसीज अडेप्ट की हुई होती हैं वो ईपीफाइट्स होती हैं। ईपीफाइट्स मतलब क्या कि ऐसे प्लांट जो कि दूसरे प्लांट्स पे जन्म ले रहे हों। फिर फर्न्स हो गए, ऐसी कुछ ट्रीज आपको दिखाई देंगी एसिडिक सॉइल में जिनकी सैलो रूट होगी। तो कैसा रूट सिस्टम होगा? सैलो रूट सिस्टम होगा। तो हमारे रेन, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि सॉइल की वजह से अगर आप डिफरेंट रीजन देखना चाहो, जैसे हमने क्लाइमेट में देखा ना टेम्परेट, ट्रॉपिकल एंड अल्पाइन, वैसे ही आपको सॉइल की एग्जाम्पल में देखना है rain forest region, arid region, उसके अलावा आपके टेम्परेट रीजन। तो इन तीनों में अगर मैं बोलूँ सॉइल क्या है, कौन-कौन से सॉइल हैं, तो हमारे रेन फॉरेस्ट रीजन में एसिडिक सॉइल पाए जाते हैं, हमारे एरिड रीजन में एल्कलाइन सॉइल पाया जाता है, हमारे टेम्परेट रीजन में लोमी सॉइल पाया जा रहा, लोमी सॉइल जो है वो हमारे टेम्परेट रीजन में पाया जा रहा है, है ना। अगर हम स्पेशलिटी की बात करें कि what is special, क्या है स्पेशल, तो मैंने बोला ना कि जो हमारे रेन फॉरेस्ट रीजन होंगे वहाँ पर ईपीफाइट्स पाए जाएँगे जिनकी शैलो, एक तो ईपीफाइट पाए जाएँगे जो कि अदर प्लांट्स पे ग्रो करेंगी, प्लस फर्न्स एंड ट्रीज पाई जाएँगी जिनको, जिनकी जो रूट्स होंगी वो काफ़ी ज़्यादा सैलो होंगी। फिर एल्कलाइन सॉइल जो एरिड रीजन में पाया जा रहा है यहाँ पर जो रेनफॉल होता है और जो, अ, इवापोरेशन होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रेट में होता है। तो यहाँ की जो सॉयल होती है इसमें सॉल्ट, मिनरल जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है, जो इसे लेस फर्टाइल बनाया देता है क्योंकि सॉल्ट पाया जा रहा है। तो जो प्लांट स्पीसीज यहाँ पर अडेप्ट होती हैं हमारे अल्कलाइन सॉयल जो एरिड रीजन में पाया जा रहा है, तो एरिड रीजन में जो आपको प्लांट स्पीसीज एडेप्टेशन दिखेगा वो आपको सक्यूलेंट्स दिखेंगे जैसे कि कैक्टाई, ठीक है। फिर जो लोमी सॉयल हमारे टेम्परेट रीजन में पाया जा रहा है तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा मिक्सचर, बैलेंस मिक्सचर दिखाई देगा सैंड का, स्लिट का एंड क्ले का, ठीक है, जिसकी वजह से deciduous trees, grasses, flowering plant सब कुछ आपको टेम्परेट रीजन में दिखाई देता है। क्यों? Because of the presence of loamy soil. फिर वॉल्केनिक सॉइल आपको वॉल्केनिक आइलैंड वगैरह की तरफ दिखाई देते हैं, तो यहाँ पर आपको पायनियर स्पीसीज जैसे कि मॉसेज, लाइकेन, ये सब आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो ये क्यों डिस्ट्रीब्यूशन जो बना हमारे प्लांट स्पीसीज का वो किसकी वजह से बना? Only because of the soil. If you talk about the topography तो एलिवेशन हो गया, स्लोप हो गया, एक्सपेक्ट हो गया, माइक्रो क्लाइमेट्स हो गए, ये सब के वजह से आप देखते हो कि डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, ठीक है। तो टोपोग्राफी में जैसे एलिवेशन वगैरह हो गया, इसके वजह से आपको ना माउंटेन स्लोप जो होते हैं वहाँ पे डिफरेंट वेजिटेशन जोन्स आपको दिखाई देंगे। लोअर एलिवेशन पे आपको वार्मर क्लाइमेट को वो सपोर्ट करता है, ये दिखाई देगा। ये सारी चीज़ें आपको टोपोग्राफी में समझ में आती है। स्लोप जो होता है यहाँ पे सनलाइट, वाटर, न्यूट्रिएंट इनके डिस्ट्रीब्यूशन के को अफेक्ट करता है, है ना। स्टीप स्लोप जो होते हैं वहाँ पर आपको सॉयल इरोजन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, वाटर रन ऑफ देखने को मिलता है। तो इसकी वजह से भी जो प्लांट कम्युनिटीज़ हैं वो डाइवर्स जो होती हैं वो टोपोग्राफी की वजह से बन जाती हैं, ठीक है। उसके अलावा if you talk about the distribution तो नेचुरल इवेंट्स जैसे कि wild fire, flood, volcanic eruption, human activities like deforestation, land use change, ये सब ऑल्टर, uh, ये भी एक, लाइक uh, होता है human activities are also the cause for the distribution. Different जो डिस्ट्रीब्यूशन है हमारे प्लांट्स का जो पैटर्न बना हुआ है उसके लिए ह्यूमन एक्टिविटीज़ भी काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होती हैं, क्योंकि आप कहीं का पेड़ काट रहे हो, कहीं पेड़ लगा रहे हो, कहीं लैंड यूज़ के लिए पूरे पेड़ों को, पूरी उस, अ, ज़मीन को ही बिल्कुल खाली करवा दे रहे हो, तो वहाँ का वेजिटेशन आप ख़त्म कर रहे हो। तो एक तरीके से वो भी आपका एक कॉज बन जाता है जिसकी वजह से डिफरेंट प्लांट जो कम्युनिटीज़ हैं उनका पैटर्न आपको डिफरेंट जगह पे दिखाई देता है, ठीक है। फिर लास्ट टॉपिक है वेजिटेशनल टाइप जो कि हमारे उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, क्या यूपी, ठीक है। तो यहाँ उत्तर प्रदेश में अगर हम बात करें तो मोस्ट पॉपुलर स्टेट है, वेरियस वेजिटेशन टाइप आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। सम वेजिटेशनल टाइप जो है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर वाइल्ड स्प्रेड वेजिटेशनल, ये most wide spread vegetational type है उत्तर प्रदेश का, that is tropical deciduous forest. ये आपको सेंट्रल एंड, uh, साउदर्न पार्ट में दिखाई देगा, जैसे मिर्जापुर हो गया, सोनभद्र हो गया, इलाहाबाद हो गया, यहाँ पर आपको ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट दिखाई देगा। यहाँ पर जो ट्रीज काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंटली पाई जाती हैं वो साल हो गया, that is सोरियो रोबिस्ता, टीक हो गया, नीम हो गया, महुआ हो गया, ये सब कुछ आपके ट्रॉपिकल, अ, ड्रे, अ, जो आपके डेसिडियस फॉरेस्ट हैं उसमें पाए जाते हैं हमारे उत्तर प्रदेश में। यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा एनिमल्स की अगर स्पीसीज़ की बात करें तो tiger, leopard, deer and birds की कुछ जो स्पीसीज़ होती हैं वो न्यूमरस, कुछ नहीं न्यूमरस आपको दिखाई देगी। तो पहला हमने क्या पढ़ा कि जो हमारे उत्तर प्रदेश का फर्स्ट वेजिटेशनल रीजन है, जो एरिया है, वो है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, जिसमें आप देखते हो कि सबसे फैला हुआ जो ये पोर्शन है ना, इसी का है, टॉप-, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट का। ये आपको मिर्जापुर, सोनभद्र, इलाहाबाद में देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो डोमिनेटेड ट्रीज होती हैं, जो सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं इस रीजन में, वो सौरियो रोबस्टा, टीक, नीम, महुआ पाया जाता है। वहीं अगर हम एनिमल्स के केस में बात करें तो tiger, leopard and numerous bird species आपको इस रीजन में देखने को मिलती हैं। फिर रिवर वाइन फॉरेस्ट की बात करें, ये सेकंड हमारा वेजिटेशनल टाइप है उत्तर प्रदेश का। ये आपको बैंक ऑफ मेजर रिवर जैसे गंगा, यमुना एंड घाघरा, ठीक है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर species periodic flooding and high soil moisture के हिसाब से अपने आप को अडेप्ट करती हैं। तो यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे बबूल, खेर एंड जामुन के पेड़, ठीक है। यहाँ, अ, important habitat aquatic and terrestrial wild life, जिसमें आपको fishes, turtle and migratory birds आपको इस रिवर वाइन फॉरेस्ट में देखने को मिलेगा। रिवर वाइन से याद रखना कि गंग, अ, गंगा, यमुना एंड घाघरा जो है उनके बैंक, उनके तटों पर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, जहाँ बबूल, खैर, जामुन देखने को मिलेगा and fishes, turtle and migratory birds in animals आपको देखने को मिलेगा। फिर थर्ड है सब ट्रॉपिकल पाइन फॉरेस्ट, जो आपके higher elevation of Shivalik hills in the northern part of state including area, अ, जो कि पु-, अ, पौड़ी गढ़वाल एंड नैनीताल की तरफ देखने को मिलेंगे। यहाँ आपको चिन, पाइनस, ओक, ठीक है, जो पाइन है, जो चिर है, जो ओक है, उस तरीके के आपको प्लांट स्पीसीज देखने को मिलेगा। फिर रोडोडेंड्रॉन एंड बैम्बू, ये भी प्रजातियाँ यहाँ पर प्रमुख होती हैं। फिर ये फ्लोरा एंड फौना दोनों को सपोर्ट करता है। आ, ये एडेप्टेड होता है माउंटेन इकोसिस्टम में, जहाँ bird species and small mammals देखने को मिलते हैं। फिर उसके बाद अगर हम बात करें ग्रासलैंड एंड सवानाज की, तो जो हमारे ग्रासलैंड एंड सवानाज हैं उसमें आपको ड्रायर रीजन जैसे कि बुंदेलखंड और कुछ पार्ट उत्तर प्रदेश का, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का, इस रीजन में आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको open grassland, inter spreaded scattered trees and shrub जैसे कि एकाया एंड बेर देखने को मिलेगा, जो बेर के पेड़ होते हैं, एंड बबूल जो होते हैं वो देखने को मिलेंगे। ये grazing livestock and wild life species को सपोर्ट करती हैं क्योंकि इनका ओपन हैबिटेट होता है, तो ओपन रहने वाले, जो खुले आसमान के नीचे रहने वाले जितने वाइल्ड लाइफ होंगे वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। देन वेटलैंड एंड मार्शेज, जो अर्धभूमियाँ हैं, जो दलदल है, वो भी आपको देखने को मिलता है उत्तर प्रदेश में।
ये डिस्ट्रीब्यूटेड होता है low lying areas and flood plain में। यहाँ पर इंक्लूड होता है marshy area, swamp and wetland. ठीक है, हम वेटलैंड एंड मार्शेज में क्या क्या इंक्लूड कर रहे हैं? हस्तिनापुर जो है, हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो अपर गंगा रिवर बेसिन्स हैं, वहाँ के जो आपके marshy area, swamp and wetland होते हैं, दे आर द मेजर। ठीक है, और ये aquatic plant, water fowl and wetland dependent species को काफ़ी ज़्यादा ये जो रीज़न है उत्तर प्रदेश का वो सपोर्ट करता है। ठीक है, फिर urban and agricultural landscape is the last. ठीक है, मेरा भी अब हालत ख़राब हो रहा है, एक घंटा हो गया ना, मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इस वजह से आज थोड़ा सा मैं लो फील कर रही हूँ। अर्बन एंड एग्रीकल्चरल लैंडस्केप की बात करें तो ये आपको कानपुर, वाराणसी जगह, लखनऊ ऐसे जगह पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर ह्यूमन मॉडिफाइड लैंडस्केप जैसे कि park, garden and street trees आपको दिखाई देंगी। Extensive agricultural land cover much होता है इस स्टेट में, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी। यहाँ आपको wheat, rice, sugar cane, potato, ये सब कुछ इनकी क्रॉपिंग्स आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। So that's all about the today's video. आज हमने इंडिया के बारे में, वर्ल्ड के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें जानी है हमारे phytogeography में। दिस इज़ द लाइक होता है ना, थोड़ा सा बोरिंग यूनिट है, I know, थोड़ा ही है, लेकिन अगर आप अच्छे से इसके शॉर्ट नोट बनाओगे ना तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा। देखिए, इसके लिए हम खुद भी एक शॉर्ट नोट तैयार करेंगे, एक ही पेज में हम सब कुछ लिखने की कोशिश करेंगे, और अगर एक से दो दिन में हमने उसे लिख दिया बहुत अच्छे से रिवाइज़ करने के लिए, तो फिर वो हम टेलीग्राम पे आपके लिए सेंड कर देंगे। ठीक है, तो उसे आप याद कर लोगे तो ऑब्जेक्टिव तो मक्खन क्लियर हो जाएगा पूरी तरीके से। अभी न्यू टर्म आ रहा है, देखो हलवा क्लियर की जगह मक्खन क्लियर निकल रहा है, पता नहीं आज आई थिंक हो सकता है मक्खन वाला कुछ मैंने खाया हो। ठीक है, तो वो पूरा हलवा क्लियर हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूँगी कि शाम को बैठ करके इसका शॉर्ट एक होता है ना, एक पेज में लिख के मैं आपको सेंड कर दूँ। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को बहुत ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए जल्दी से। आ, मैंने हाँ रिमाइंडर डाल देती हूँ, अप्रैल के लास्ट तक फोर्टी के सब्सक्राइबर का टारगेट है, तो उसे कंप्लीट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care, be happy.